हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? मैं गुरमीत और आपका स्वागत है हमारे चैनल Gurmeetkitchen में। आज मैं आपके साथ राजमा की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। राजमा बनाने के लिए हमने दो कप राजमा लिए थे। इनको हमने पूरी रात भिगो कर रख दिया था। अब हम इसको एक प्रेशर कुकर में डालकर इसके बीच दो कप पानी डालेंगे और आधा चम्मच नमक डालेंगे। अब हम इसका ढक्कन लगाकर इसकी छः सात बिसल लगाएंगे। छः से सात बिसल लग चुकी है। हमारे राजमा पक चुके हैं। अब हम इनको चेक करते हैं। देखिए कितने अच्छे से पक चुके हैं। अगर आपके राजमा पूरी तरह ना पके तो आप इनकी एक दो सीटी और लगा सकते हैं। राजमा बनाने के लिए हमने तीन मीडियम साइज़ प्याज लिए थे, इनको हमने बारीक चॉप कर लिया है। तीन मीडियम साइज़ टमाटर लिए हैं, इसका मैंने प्यूरी बना ली है। दस से बारह कलियां लहसुन और तीन इंच अदरक का टुकड़ा लिया, इनका हमने पेस्ट बना लिया था। लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और नमक, जीरा और हल्दी पाउडर। अब हम राजमा बनाने के लिए गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे। इसके बीच हमने दो चम्मच तेल ऐड किया है। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम इसके बीच जीरा ऐड करेंगे। एक चम्मच जीरा लिया है। अब हम इसके बीच कटे हुए प्याज ऐड करेंगे और इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। प्याज को हमने थोड़ा सा पकाकर इसके बाद हम इसके बीच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अब हम इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। हमारा प्याज हल्का ब्राउन हो चुका है। अब हम इसके बीच मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच हमने इसके बीच नमक लिया है, आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। अब हम इसको अच्छे से मसालों के साथ मिक्स करेंगे। देखिए हमारा मसाला अच्छे से भून चुका है। अब हम इसके बीच टमाटर की प्यूरी ऐड करेंगे। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसको ढक्कन लगाकर दो मिनट के लिए पकाएंगे। देखिए हमारा मसाला कितने अच्छे से बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसके बीच एक कटोरी पानी डालेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इनको ढक्कन लगाकर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसको चेक करते हैं। देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है। ग्रेवी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम इसके बीच राजमा ऐड करेंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। राजमा के बीच भरपूर मात्रा में fibre, protein, vitamin B six और फॉलिक एसिड पाया जाता है। बहुत ही हेल्दी और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। अब हम इसको ढक्कन लगाकर तीन से चार मिनट के लिए पकाएंगे। देखिए हमारे राजमा बनकर तैयार हो चुके हैं। राजमा खाने में बहुत ही टेस्ट होते हैं। अब हम इसके बीच धनिया ऐड करेंगे। अब हम इसके बीच हरी मिर्च ऐड करेंगे। हमने दो हरी मिर्च ली थी, उसको लंबा लंबा काट लिया था। राजमा हमारे रेडी हो चुके हैं। अब हम इसको सर्व करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर कर बताएं वीडियो कैसी लगी और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.